Hello riders, once again welcome back to BIKER'S VAULT। तो आज का जो वीडियो है वो है BT12 के इंस्टॉलेशन के बारे में। BT12 का जो Bluetooth है इसको आपको Helmet में कैसे इंस्टॉल करना है वो देखने जा रहे हैं हम लोग। अ, हम लोगों ने पहले एक, अ, वीडियो बनाया था जिसमें BT12 का स्पेसिफिकेशन एंड फीचर्स आपको एक्सप्लेन किया था और उसी वीडियो में बताया था कि हम लोग एक सेपरेट वीडियो बनाने वाले हैं रिगार्डिंग द इंस्टॉलेशन। तो आज हम लोग वही देखने जा रहे हैं इंस्टॉलेशन कैसे करना है वो। तो BT12 कुछ इस तरीके से आपको दिखता है। तो बॉक्स में आपको दो वेलक्रो साथ में मिल जाएंगे। ये आपका मेन डिवाइस हो गया है, यहाँ पे device with speaker and mic, USB cable देखने मिल जाएगा आपको। एंड इसमें आपको कुछ extra, uh, velcros, dead cat and screws देखने मिल जाएंगे। ये भी मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूंगा किस चीज़ के लिए यूज़फुल है। ये डेड कैट जो यहाँ पे ऑलरेडी लगा हुआ है, अगर ये कभी ख़राब हो जाता है, गिरता है तो एक्स्ट्रा आपके पास रहेगा, अ, आप वो यूज़ कर सकते हो। दो एक्स्ट्रा वेलक्रोज देखने मिल जाएंगे एंड ये कुछ, अ, फिटिंग्स देखने मिल जाएंगे। तो ये फिटिंग किस चीज़ के लिए, अ, यूज़ होता है वो आपको मैं आगे बताऊंगा। ये एक्चुअली इंस्टॉलेशन के लिए ही है, तो वो कहाँ पे यूज़ करना है वो आपको बता दूंगा। तो फिलहाल हम इस सबको साइड में रखते हैं। अभी हम लोगों को ये दो वेलक्रोज लगने वाले हैं एंड मेन डिवाइस लगने वाला है। और इसके साथ जो यूज़र मैनुअल आता है इसमें भी आपको इंस्टॉलेशन का, अ, प्रोसेस बताया हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हो इंस्टॉलेशन डायग्राम, ये तो पूरा कैसे इंस्टॉल करना है वो बताया हुआ है। आज हम लोग इसी को ही फॉलो करके, अ, इसको कैसे इंस्टॉल करना है वो देखने वाले हैं। तो <coughs> सबसे पहले क्या करना है आपको कि आपका जितना भी Helmet का पैडिंग है वो सब आपको रिमूव करके लेना है। ये एक्सोर का एपेक्स सीरीज Helmet है, इसमें आपको डेडिकेट स्पीकर स्लॉट्स दिए रहते हैं, तो जिसमें ये स्पीकर्स इजीली अटैच हो जाते हैं विथ द हेल्प ऑफ वेलक्रो। तो सबसे पहले हम लोग पैडिंग रिमूव करने वाले हैं। पैडिंग सबको पता ही है कैसे रिमूव करना है, वो सिर्फ आपको यहाँ पे बटन्स दिए रहते हैं, उन बटन्स को बटन करके डायरेक्टली निकाल लेना है सब पैडिंग्स। टोटल तीन सेट में रहते हैं पैडिंग, दो चिक पैड्स रहता है एंड एक अपर पैड रहता है हेड का। तो फिलहाल सबसे पहले हम लोगों ने दो चिक पैड्स निकाल लिए हैं एंड फिर आपको ये आराम से इसको अपर वाले को निकाल लेना है। तो ये अभी इंटरनल साइड से कुछ इस तरीके से दिखता है और यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको स्पीकर स्लॉट्स देखने मिल जाएंगे। ये जो है यहाँ पे ये होल, तो ये स्पेशली उन्होंने स्पीकर स्लॉट्स रखे हुए हैं ताकि आप Bluetooth या इंटरकॉम इजीली फिट कर सको। तो <coughs> स्टेप वन जो रहेगा उसमें हम लोगों को ये वेलक्रोस जो है, इन वेलक्रोस को यहाँ पे अटैच करना है। तो सबसे पहले आपको ये पीछे वाइट स्टिकर दिख रहा है वो निकाल के लेना पड़ेगा। तो ये डायरेक्टली आपको अंदर चिपकाने मिल जाएगा। सो ये वाला जो है ये सॉफ्ट वेलक्रो रहता है, मतलब ये वाला जो पोर्शन रहता है यहाँ पे ये सॉफ्ट वेलक्रो का पोर्शन रहता है। एंड जो स्पीकर के पीछे रहता है ये वाला यहाँ पे ये हार्ड वेलक्रो रहता है जो इस पे ऐसे चिपक जाता है। तो अभी हम लोग पहले इसको यहाँ पे लगा के ले रहे कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे ये लग गया एक साइड पे, सेम हम लोग दूसरे साइड भी करने वाले हैं।
सो, अभी दूसरा साइड का देख लेते हैं। आपको सिर्फ ये जो वाइट स्टिकर है इसको निकाल लेना है और यहाँ पे इसको डायरेक्टली स्टिक कर देना है स्पीकर के स्लॉट में। एग्जैक्टली ये ऐसे स्टिक कर दीजिए अंदर वाले साइड। तो अभी हम लोगों ने दोनों साइड प्रॉपरली वो वेलक्रो स्टिक कर दिए हैं। सो अभी जो नेक्स्ट स्टेप रहेगा वो रहेगा आपको डिवाइस जो रहेगा आपका, वो डिवाइस का यहाँ पे ये रबर निकाल के रहना है। अंदर वाले साइड आप देख सकते हो यहाँ पे प्लस वाला स्क्रूज यूज़ होता है, तो इसको आपको लूज करके लेना है सबसे पहले। तो हम लोग उसके लिए टूल बॉक्स लेने वाले हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ प्लस वाला स्क्रूज भी। सो, ये आपको ऐसा प्लस वाला लेना है, आपके घर पे स्क्रू ड्राइवर रहेगा उससे भी आप आराम से निकाल सकते हो। तो हम लोग पहले इसको लूज़ करके लेंगे ऐसे। पहले हम लोगों ने ये पूरा असेंबली रिमूव कर लिया है, यहाँ से सिर्फ आपको ये स्क्रूज निकाल लेने हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये ट्रेडिशनल मेथड है, आप भी इसको ही फॉलो कीजिएगा, बेटर रहेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सिर्फ इसको यहाँ पे गैप क्रिएट करके, मतलब जहाँ पे गैप रहेगा, क्योंकि यहाँ पे और यहाँ पे स्क्रूज है इसके, यहाँ पे इसका लॉक है पैडिंग का और यहाँ पे इसके स्क्रूज है, तो इसलिए हम लोग बीच में गैप क्रिएट करके सिर्फ इसको पुश करेंगे अंदर वाले साइड कुछ इस तरीके से। तो अभी आप देख सकते हो ये वाला पार्ट जो है ये अंदर वाले साइड चला गया है और बाद में आपको ऊपर वाले साइड से क्या करना है, सिर्फ इसको यहाँ पे ऐसे लगा लेना है। वायर को संभाल लेना, वायर को कुछ इशू नहीं आना चाहिए, उस हिसाब से ही करना। तो ये ऐसे आपको लगा लेना है ऊपर वाले साइड पे। तो सबसे पहले हम लोग इसमें ये स्क्रूज डाल देंगे ऐसे, और नीचे से इसका जो नट है उसको रख देंगे नीचे वाले साइड पे। सिर्फ प्रिकॉशन लेना कि नीचे वाले साइड से वो नट नहीं गिरना चाहिए वो, और फिर इसको टाइट कर देंगे। सबसे पहले एक साइड का कोई टाइट कर लेना, वो बेटर रहेगा। तो अभी एक साइड का टाइट हो चुका है, सेम हम लोग दूसरे साइड भी करने वाले हैं। बाद में इसको आप चाहिए तो एडजस्ट कर सकते हो। <coughs> ये हमारा नट है ये वाला, इसको सिर्फ यहाँ से नीचे वाले साइड से रख देना है, नीचे एक उंगली रख देना और बाद में इसको टाइट करना। That's it, done. तो ये अभी परफेक्टली लग चुका है। और वाइज़र का जो ड्यूअल वाइज़र का जो मैकेनिज्म है वो भी बटन प्रॉपरली वर्क कर रहा है, किधर भी कुछ इशू नहीं आने वाला है, उस हिसाब से ही इसको सेट किया हुआ है। और आप देख सकते हो पूरा ताकत भी लगाओगे तो भी नहीं निकलेगा क्योंकि ये प्रॉपरली टाइट हो चुका है। चाहिए तो एक बार क्रॉस वेरीफाई भी वापस कर लेते हैं।
मैक्सिमम पूरा ताकत मत एकदम लगाना, स्लाइटली इसको टाइट करके रखना सो दैट ये हिले ना। तो अभी आप देख सकते हो प्रॉपरली फिट हो चुका है, कुछ इस तरीके से दिखेगा बाहर से। अभी जो नेक्स्ट स्टेप है वो है <coughs> हम लोगों को इस माइक को और स्पीकर को प्रॉपरली अंदर वाले साइड से घुमा लेना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये वाला जो है, ये वाला आपके लेफ्ट साइड वाला रहेगा जिसको माइक अटैच रहेगा वो, और जो सिंगल रहेगा सिर्फ स्पीकर रहेगा वो राइट साइड वाला रहेगा। तो सबसे पहले हम लोग इसको यहाँ पे रख देंगे ऐसे, और चार्जिंग केबल जो है वो इसके पीछे ही रहता है, तो उसके लिए भी अलग से आपको प्रोविजन बनाना होगा, वो मैं आपको आगे दिखा दूंगा कैसे करना है वो। तो सबसे पहले हम लोग माइक वाले माइक के साथ वाले स्पीकर सेट को लगा लेंगे। तो ये यहाँ पे मैं इसको सिर्फ वेलक्रो वेलक्रो से है अटैच, इसलिए टेंशन नहीं है, सिर्फ आपको प्रेस कर देना है। ये अभी वेलक्रो से अटैच हो गया प्रॉपरली। सेम हम लोग को दूसरे वाले साइड भी करना है। ये यहाँ पे वेलक्रो से अटैच हो गया। एक्स्ट्रा वायरिंग जो है वो अंदर ही, अंदर वाले साइड ही रख देना। <coughs> सबसे बेस्ट तरीका क्या है, अगर आपको ऐसा वायरिंग का you know ज़्यादा झमेला नहीं चाहिए तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है आ, सादा मास्किंग टेप आता है जो हम लोग लकड़ी के लिए यूज़ करते हो, मास्किंग टेप से या कोई भी सेलो टेप से आप इसको यहाँ पे शेल के साथ चिपका देना, वो सबसे बेस्ट तरीका रहेगा। अगर आपको ये वायरिंग का ऐसा झमेला नहीं चाहिए तो। फिलहाल मैं ऐसे ही रख रहा हूँ वायरिंग। नेक्स्ट स्टेप जो है वो है पैडिंग। तो हम लोग को पैडिंग लगा के लेना है अभी वापस। तो सब ये चार्जिंग केबल को सिर्फ बाहर रख देंगे, क्योंकि चार्जिंग केबल अगर अंदर चला गया तो वो बार बार आपको निकाल के बाहर लाना पड़ेगा। मैं चार्जिंग केबल का बता देता हूँ आपको कि कहाँ पे रखना है वो। तो चार्जिंग केबल का आपको ये वाला जो आपका बटन है, ये बटन के इधर अंदर वाले साइड रख दीजिएगा ऐसे, सो that वो विजिबल रहे और जब भी चाहिए तभी आप निकाल भी सकते हो उसको। तो ये यहाँ पे मैंने रख दिया है, ऐसे अंदर वाले साइड पुश करके रखना, जब भी चाहिए तभी ऐसे बाहर निकाल सकते हो और वापस इसको अंदर डाल देना। <coughs> ये अभी पहले ऊपर का लगा लेते हैं सब प्रॉपरली। सो दैट्स इट. ये अभी ऊपर वाला पोर्शन है वो लग चुका है। अब इस जो मेन क्रूशियल पार्ट है वो है ये वाले साइड का, क्योंकि यहाँ से एक वायर जा रहा है तो ये आपको संभाल के लगाना पड़ेगा। सो, थोड़ा सा you know wire ना ऐसा बाहर रखना ताकि वो वायर स्ट्रेच ना हो, इसलिए तो हम लोगों ने ये थोड़ा सा वायर को बाहर निकाल लिया है और जो ये पैडिंग के अंदर जो गैप है उसमें ही हम लोग इसको डाल रहे हैं और फिर यहाँ पे अटैच कर रहे हैं <coughs> कुछ इस तरीके से। सो, ये यहाँ पे ऐसे आपको प्रेस करके अंदर वाले साइड रबर के डाल लेना है। आप देख सकते हो मैंने थोड़ा सा वायर सिर्फ बाहर रखा है सो दैट ये वायर अंदर स्ट्रेच ना हो, इसके लिए। नहीं तो क्या है, स्ट्रेच होने के बाद ना थोड़े टाइम के बाद स्पीकर वहाँ का ख़राब होने का चांस है, इसलिए तो ये एक आपको प्रिकॉशन लेना है सिर्फ अटैच करते वक्त। तो ये अभी हो गया साइड वाला पैडिंग, अंदर वाले साइड से इसके बटन्स लगा लेते हैं।
सो ये अभी एक साइड का परफेक्टली हो गया है। यहाँ पे स्पीकर है अंदर वाले साइड पे। <coughs> अभी सेम हम लोग दूसरे साइड का भी करने वाले हैं। सेट अभी आप देख सकते हो कहीं पे भी आपको अंदर वाले साइड स्पीकर सेट या कुछ कुछ भी नहीं दिख रहा है। वायरिंग वायरिंग सब हाइड कर दिया है पैडिंग के अंदर। और यहाँ पे आपको बाहर वाले साइड डिवाइस डिवाइस मिल जाएगा देखने के लिए। और ये थोड़ा सा वायर रहेगा, जैसे मैंने आपको बताया था वायर स्ट्रेच नहीं होना चाहिए। फिर जो ये साथ में रबर आते हैं, इन रबर को यहाँ पे लगा देना, सिर्फ अंदर प्रेस कर देना है। तो दैट्स इट. ये अभी इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है BT12 का। बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल है, आप घर पे इजीली लगा सकते हो, कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। सिर्फ एक ही इशू है, जिनके हेलमेट्स में स्पीकर स्लॉट्स नहीं रहते, जैसे कि स्टड एंड वेगा हो गया हेलमेट, इन हेलमेट्स में आपको स्पीकर स्लॉट देखने नहीं मिल जाता है, तो उनको सिर्फ अंदर वाले साइड थोड़ा सा गैप बनाना पड़ेगा या फिर आपके कान के बाजू में थोड़ा सा स्पेस रहेगा, मोस्टली स्टड वेगा में रहता ही है, तो वहाँ पे आपको वो स्पीकर्स लगाने पड़ेंगे सो that आपके कान को कुछ टच ना हो, सिर्फ वो प्रिकॉशन लेना है, या कान दुखे ना, तो उस हिसाब से आप लगा सकते हो। बाकी तो प्रोसीजर सेम रहेगा, वायरिंग घुमाने का और सब एंड डिवाइस लगाने का वो प्रोसीजर सेम रहेगा। इसके बाद जो मैंने आपको बताया था, इसके साथ जो एक्स्ट्रा आता है जिसको हम लोग स्पेसर बोलते हैं, ये वाला, और उसके साथ थोड़े से बड़े वाले स्क्रूज आते हैं, स्क्रूज एंड नट्स ऐसे। तो ये स्पेसर कहाँ पे काम आता है? <coughs> अगर आपके हेलमेट में ये वाला जो थिकनेस है इसका, ये ज़्यादा रहेगा थिकनेस, तो यहाँ पे ना गैप क्रिएट होता है इसके बीच में, तो गैप क्रिएट ना हो इसलिए ये स्पेसर यूज करते हैं, जो कि यहाँ यहाँ पे जाएगा ऐसे, तो वो गैप को फुलफिल करेगा। फुलफिल करने के बाद इसके जो स्क्रूज है वो नहीं यूज करने हैं आपको, ये जो आपको साथ में मिलते हैं स्पेसर के साथ, इसको यूज करके आपको लगाना है। ये कैसे पता चलेगा, जब आप ये डिवाइस लगाते होंगे उस टाइम पे अगर आप लगा रहे हो और यहाँ पे गैप हो या फिर ये डिवाइस हिल रहा हो, जैसे कि अभी देखो अभी जरा भी नहीं हिल रहा है, बट कुछ कुछ हेलमेट्स रहते हैं जैसे कि एल एस टू का एफ एफ एट हंड्रेड हो गया या एक्सिस के हेलमेट्स होंगे, इनमें मोस्टली ना यहाँ पे गैप क्रिएट होता है due to this thickness. M T के हमर में भी सेम इशू है, तो वहाँ पे आपको ये स्पेसर यूज करना है। इस स्पेसर की मदद से वो गैप फुलफिल हो जाएगा, आपका डिवाइस भी नहीं हिलेगा और प्रॉपरली फिट हो जाएगा। और ये इसी स्क्रू को यूज कीजिएगा, जो इसके साथ आते हैं वो वाले यूज मत कीजिएगा, ये भी साथ में ही मिलेंगे बट वो अलग से वो वाइट कलर के पाउच में मिलेंगे आपको। सो दैट्स इट, हम लोगों ने सब कुछ कवर कर लिया है इस इंस्टॉलेशन वीडियो में। इस बुकलेट में भी वही आपको दिखाया था कैसे इंस्टॉल करना है और वो सब जो मैंने आपको अभी बताया वो ये आपको साथ में ही मिलता है। अगर आपको नहीं पता चल रहा होगा तो आप इसको भी पढ़ सकते हो।
सो दैट्स इट गाइज अगर आपको ये डिवाइस ऑर्डर करना है तो आप हमें जस्ट इंस्टाग्राम या व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना। व्हाट्सएप का नंबर यहाँ पे नीचे फ्लैश हो गया होगा और इंस्टाग्राम का आईडी भी, तो उस पर डायरेक्टली आप व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिएगा हम लोगों को, हम लोग बता देंगे कैसे आपको ऑर्डर प्लेस करना है, घर पे इजीली लगा सकते हो। सो, आपका ये भी दुविधा अभी ख़त्म हो चुका है। बहुत लोगों का मेरे को वही डीएम आ रहा था कि इसको इंस्टॉल कैसे करना है वो बता दीजिएगा। सो इंस्टॉलेशन आपको अभी दिखा दिया, बहुत ही सिंपल है। अगर आपको और कुछ जानना रहेगा तो आप हमें नीचे यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आपके किसी फ्रेंड को भी इसको इंस्टॉल कैसे करना है वो जानना होगा, उसको पता नहीं होगा, तो इस वीडियो को उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स, फैमिली, राइडिंग ग्रुप्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा और हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। Till then thank you so much for watching this video. Love you all. Hashtag gear up your ride.